नमस्कार, मैं डॉक्टर दीपक कुमार, योग विभाग, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय हल्द्वानी। जैसा कि आपको पता होगा कि उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय हल्द्वानी में योग में और बीए योग ऑनर्स और एमए योग में प्रवेश प्रारंभ आगामी 14 अक्टूबर से प्रारंभ होने जा रहे हैं, जिसमें कुछ यूजीसी डैप के नियमानुसार कुछ बदलाव आए हैं। पुराने जो हमारा एमए और बीए योग चलता था उसमें और इसमें थोड़ा सा परिवर्तन आया है, क्योंकि आपको पता होगा कि NEP 2020 के अकॉर्डिंग जो नए नियम इसमें पाठ्यक्रम में लागू हुए हैं और बीए योग अब बीए योग ऑनर्स के नाम से जाना जाएगा, क्योंकि यह 4 वर्ष का पाठ्यक्रम रहेगा जिसमें 8 सेमेस्टर्स हैं और साथ ही एमए योग जैसे हमारा मास्टर पहले चलता था वैसे ही चलेगा। और कुछ चीज़ें परिवर्तन हुई हैं, उसके बारे में चर्चा आपसे करनी है, क्योंकि जो बीए योग पहले चलता था वो हमारा ईयरली वाइज प्रोग्राम था, तो जिसमें साल में एक बार पेपर होते थे और वैसे ही वर्कशॉप होती थी। अब ये सेमेस्टर सिस्टम हो गया है NEP के अकॉर्डिंग, इसमें सेमेस्टर आ चुका है और हर सेमेस्टर में इसमें वर्कशॉप होनी है, कार्यशाला होनी है। इस सब्जेक्ट में चाहे वो बीए योग ऑनर्स हो चाहे वो मास्टर हो, तो दोनों में ही अब लगभग 15 दिनों की कार्यशाला होगी। और बीए में एक बड़ा बदलाव ये हुआ है कि वो सेमेस्टर वाइज लागू होगा, हर सेमेस्टर में वर्कशॉप होगी और प्रत्येक सेमेस्टर में वो कार्यशाला विद्यार्थी को 15 दिनों की अनिवार्य रूप से करनी होगी, तभी वो अपना बीए जो उपाधि है उसको प्राप्त कर सकता है। इसमें कुछ प्रवेश के विवरण हैं कि चाहे वो बीए में प्रवेश ले रहा हो या मास्टर्स में प्रवेश ले रहा हो। सबसे पहले बीए योग ऑनर्स की बात करेंगे, जो 4 साल का आपका पाठ्यक्रम है, जिसमें अलग अलग आपने NEP पढ़ी होगी तो उसमें काफ़ी कैटेगराइज किया गया है इसको कि जो 1 साल का के बाद अगर किसी कारणवश सब्जेक्ट को छोड़ता है तो उसको सर्टिफिकेट मिलेगा। 2 साल के बाद अगर किसी कारणवश अगर वो पढ़ाई पूरी नहीं कर पाएगा तो उसे डिप्लोमा मिलेगा, और 3 साल कंप्लीट करेगा तो उसे स्नातक की डिग्री मिलेगी। अगर 4 साल पूरा कंप्लीट कर लेगा तो उसे बीए विथ ऑनर्स की डिग्री प्राप्त होगी। तो ये NEP के कुछ नियम रूल्स हैं, उसके अकॉर्डिंग ये पाठ्यक्रम लागू होगा इस बार से।
जो कि आगामी 14 अक्टूबर से प्रारंभ होने जा रहा है, जिसमें जो प्रवेश की कुछ चीज़ें इसमें बदलाव किए गए हैं। जैसे पहले ये होता था कि डायरेक्ट प्रवेश होता था, अब थोड़ा चीज़ें परिवर्तन हो चुकी हैं। इसमें प्रवेश लेने के लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए उसकी बात यहाँ पर की गई है। तो सबसे पहले अगर आप बीए ऑनर्स में आप एडमिशन लेते हैं, प्रवेश लेते हैं, तो आपके पास 10+2 तो ये नॉर्मल हो गया। उसके बाद आपके पास योग का एक प्रमाण पत्र होना चाहिए। ये सबसे बड़ा बदलाव है कि पहले ये था कि जब 12th किया है किसी ने तो डायरेक्ट बीए में एडमिशन ले लेता था। तो उन्होंने इस बार ये किया है कि यूजीसी डैब ने कि बोला है कि इसमें आपके पास न्यूनतम 2 माह का आपके पास कोई प्रमाण पत्र हो योग का, उसके बाद आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। जैसे कि विश्वविद्यालय द्वारा चलाया जा रहा है, जैसे कि योग विषय में प्रमाण पत्र एक 6 महीने का चलता है, या अन्य कहीं संस्थान से उसने कोई 2 महीने का न्यूनतम योग का कोई सर्टिफिकेट प्राप्त किया हो, वो भी इसमें प्रवेश ले सकता है। और विश्वविद्यालय हमारे वहाँ जैसे डिप्लोमा करते हैं, डिप्लोमा के बाद आप मास्टर्स में इसमें बीए में एडमिशन ले सकते हैं। तो दूसरा चीज़ क्या बदलाव हुआ है कि एक तो आपके पास 2 महीने का न्यूनतम योग का प्रमाण पत्र होना चाहिए, और दूसरा कि प्रवेश परीक्षा उत्तीर्ण करनी होगी। एक इसके लिए कि entrance exam होगा, जो entrance exam की हम आगे चर्चा करेंगे किस प्रकार से होगा। तो एक प्रवेश परीक्षा होगी जो आपको देनी होगी, उसको उत्तीर्ण करना होगा। और ये दो चीज़ें उसने <clears throat> इसमें महत्वपूर्ण मानी है कि होनी चाहिए, अनिवार्य होनी चाहिए। या तो आपके पास 2 महीने का योग में प्रमाण पत्र हो और प्रवेश परीक्षा आपने उत्तीर्ण की हो। दूसरा, या उन्होंने ऐसा कहा कि 10+2 के साथ योग का प्रमाण पत्र YCB का हो, या आयुष मंत्रालय भारत सरकार के एक संस्थान है जिस जो YCB yoga certification board करके एक संस्था है, उससे कोई प्रमाण पत्र आपने प्राप्त किया हो तो उसको भी यूजीसी ने स्वीकार किया है और प्रवेश परीक्षा उनको भी देनी पड़ेगी। दोनों कंडीशन है, या तो आपके पास 2 महीने का न्यूनतम योग का प्रमाण पत्र हो और दूसरा आपको प्रवेश परीक्षा उत्तीर्ण करनी होगी। ये दो चीज़ें हैं। या आपके पास 10+2 हो और योग में YCB का प्रमाण पत्र हो और प्रवेश परीक्षा उत्तीर्ण। ये दो चीज़ें हैं अलग अलग, ये आपको काफ़ी आसानी से समझ आ जाएंगी। और आगे इसी प्रकार अगर आपको मास्टर में आपको एडमिशन लेना है, एमए में लेना है, तो उसमें प्रवेश लेने के लिए सबसे पहले उन्होंने कहा किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि। ये कोई भी विद्यार्थी, जैसे कोई अन्य स्ट्रीम, किसी भी विषय से अगर उन्होंने स्नातक की उपाधि उत्तीर्ण की है तो वो योग में एडमिशन मास्टर्स में ले सकते हैं। लेकिन उनके साथ भी एक चीज़ यह जोड़ी गई है कि उनके पास भी 2 माह का न्यूनतम योग का प्रमाण पत्र हो, जो अन्य विषय से हैं। जैसे योग वाले हैं तो जैसे हमारे विश्वविद्यालय से किसी ने सर्टिफिकेट कोर्स कर रखा 6 महीने का योग में, या डिप्लोमा किया है योग का, या बी.ए. योग है तो वो सब मान्य होंगे। इसमें न्यूनतम आपके पास 2 महीने का होना अनिवार्य है, या किसी अन्य संस्थान का आपके पास हो और किसी अन्य विषयों से आप स्नातक हैं तो आप मास्टर्स में एडमिशन एमए योग में ले सकते हैं। और साथ ही सेकेंड चीज़ बोली कि किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपका स्नातक हो, या इसमें भी वही प्रक्रिया की या तो YCB का आपके पास कोई योग का प्रमाण पत्र हो और प्रवेश परीक्षा आपको देनी पड़ेगी। दोनों कंडीशन है। अगर आपके पास YCB का है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो 2 माह का आपके पास प्रमाण पत्र होना चाहिए। विश्वविद्यालय जो हमारा कराता है वो 6 मंथ का एक प्रमाण पत्र कोर्स कराता है और दूसरा डिप्लोमा भी इसमें मान्य होता है। ये एमए योग की। उसके बाद बी.ए. योग जो हमारा ऑनर्स शुरू हो रहा है और एमए योग की जो प्रवेश प्रक्रिया है, वो प्रवेश प्रक्रिया में एक आपका एग्ज़ाम होना है, प्रवेश परीक्षा होनी है, उसके माध्यम से ही यह आगे की जो विद्यार्थियों का चयन किया जाएगा इस प्रवेश प्रक्रिया के माध्यम से ही किया जाएगा। और दूसरा कि प्रवेश परीक्षा जो होगी वो 50 अंकों की होनी है और 50 अंकों की जो परीक्षा होगी वो प्रश्न पत्र जो बनेगा वो 50 अंकों का होगा और प्रत्येक का एक अंक आपको प्राप्त होगा और इसमें किसी भी प्रकार की कोई निगेटिव मार्किंग जिसको कहते हैं वो नहीं होगी। और आपको अगर इस परीक्षा को उत्तीर्ण करना है तो विद्यार्थी को 18 अंक प्राप्त करने होंगे, तभी वो उत्तीर्ण माना जाएगा। उसके बाद ही वो बी.ए. योग में या मास्टर्स में एडमिशन ले सकता है। लेकिन न्यूनतम जो उसकी उसको अंक प्राप्त करने होंगे वो 18 करने होंगे। 50 प्रश्न आएंगे, प्रत्येक प्रश्न 1 नंबर का होगा और उसमें से विद्यार्थी को उत्तीर्ण करने के लिए 18 नंबर लाने होंगे। प्रवेश परीक्षा का जो पाठ्यक्रम है वो आपका जो सिलेबस होगा उसमें 5 इकाइयाँ बनाई गई हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे भी कि सबसे पहली जो इकाई है योग परिचय है, दूसरा हठ योग के ऊपर है, तीसरी आसन और प्राणायाम के ऊपर, चौथा विविध रोगों में यौगिक चिकित्सा और पांचवी योगियों का सामान्य परिचय, जो योग से संबंधित जितने योगी हैं उनका सामान्य परिचय। ये 5 यूनिटें हैं, इन्हीं के अंदर से प्रश्न बन के आएंगे आपके 50 क्वेश्चन जो आएंगे। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि बी.ए. योग और एमए योग दोनों का एक ही entrance exam होना है और इसमें 5 इकाइयाँ हैं, दोनों का सेम पेपर आएगा, बी.ए. का भी एमए का भी। और उसके बाद जैसे यूनिट वाइज मैंने आपको बोला कि जैसे योग परिचय पहली यूनिट है तो उसमें 4 टॉपिक दिए गए हैं, सब टॉपिक आप इस स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इस टॉपिक के अनुसार ही आपको अपनी स्टडी रखनी है और उसके अनुसार क्वेश्चन बनेंगे। जो क्वेश्चन एक मैंने देखा कि किस प्रकार से क्वेश्चन का एक प्रारूप हो सकता है, किस प्रकार का क्वेश्चन आ सकते हैं। जैसे कि आपने देखा है योग शब्द का अर्थ, जिसमें एक छोटा सा एक प्रश्न है। इसी प्रकार के बेसिक लेवल के जो क्वेश्चन होते हैं ये उसमें entrance exam में पूछे जाएंगे। योग शब्द का सामान्य अर्थ क्या है वो आपको बताना होगा। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि ये महत्वपूर्ण तिथियाँ हैं जो आगामी 14 अक्टूबर से प्रारंभ होने जा रहे हैं। प्रवेश की जो प्रक्रिया शुरू होगी, ऑनलाइन माध्यम से आवेदन करना होगा आपको, और ऑनलाइन माध्यम से जब आवेदन करेंगे तो वो 14 अक्टूबर से प्रारंभ होंगे। जो प्रवेश पत्र, जो आपका परीक्षा की जो तिथि रखी गई है वो 7 नवंबर को परीक्षा होगी आपकी, और 4 नवंबर से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेंगे और 6 तारीख तक डाउनलोड कर पाएंगे। 4 से 6 तारीख एडमिट कार्ड डाउनलोड की तिथि रखी गई है। और जो प्रवेश परीक्षा का परिणाम होगा वो 8 तारीख को घोषित हो जाएगा, 8 नवंबर 2024 को। और जो आपका काउंसलिंग होगी, दस्तावेज सत्यापन का कार्य विश्वविद्यालय मुख्यालय हल्द्वानी में इसका सत्यापन होगा, तो वो 9 नवंबर 2024 को इसको रखा गया है। आपको विश्वविद्यालय में आकर ही अपने जो दस्तावेज हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, उनका सत्यापन कराना पड़ेगा। आप नीचे देखें, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, प्रवेश परीक्षा केंद्र जो होगा वो केवल जो परीक्षा होगी वो हल्द्वानी में आयोजित की जाएगी। जो हल्द्वानी उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय का मुख्यालय है वहाँ पर ये प्रवेश परीक्षा कराई जाएगी। और प्रवेश लेने के लिए आपको उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय की वेबसाइट www.uou.ac.in पर अब आपको जाकर अपना पंजीकरण कराना होगा। तो पंजीकरण के लिए आपको निम्न लिंक के माध्यम से भी आप अपना पंजीकरण करा सकते हैं। ये उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के जो होम पेज है उसमें ये लिंक आपको मिलेगा, वहाँ पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद आगे आपको रजिस्ट्रेशन जो आपका हुआ, पंजीकरण प्रवेश परीक्षा जो एंट्रेंस की होगी उसके लिए एक फॉर्म खुलेगा, वो आपने अपलोड कर देना, उसमें भरना है। उसमें जो डिटेल मांगी जाएगी वो किस प्रकार भरनी है मैं अभी आपको इसमें बताऊंगा।
ये होम पेज खुलने के बाद लिंक मिलेगा आपको, लिंक मिलेगा कि बीए योगा ऑनर्स और एमए entrance exam. तो एग्जाम पर लिंक पर आप जब क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद ये पेज आपके सामने खुलेगा। तो इसमें आपको पहले ये जो निर्देश दिए गए हैं इन निर्देशों को ध्यानपूर्वक पढ़ लेना है कि क्या क्या इसमें निर्देश दिए गए हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको आगे बढ़ना है। इसमें साफ साफ लिखा गया है कि बीए योगा ऑनर्स की जो entrance exam फीस होगी वो 500 रुपये रखी गई है। 500 रुपये आप जब पेमेंट करेंगे उसके बाद आपका entrance exam फॉर्म कंप्लीट होगा। इसमें एक चीज़ देख लेना कि नीचे जो लास्ट डेट दी गई है वो 2 नवंबर 2024 को रखी गई है, उससे पहले ही आपका फॉर्म भर जाना चाहिए। उसके बाद जब ये जो बॉक्स आया है इस बॉक्स में आपको क्लिक करना है और आगे प्रोसीड कर देना है। अगर किसी भी प्रकार की आपको जानकारी चाहिए बीए के लिए या एमए के लिए, जो लिंक दिए गए हैं बीए योगा ऑनर्स प्रोस्पेक्टस है और एमए योग प्रोस्पेक्टस है। इसको खोल के आप इसमें पूरा संपूर्ण विवरण इसके अंदर आपको मिलेगा। एक PDF download होगी, उसको भी आप अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं। जिसने बी.ए में एडमिशन लेना होगा बी.ए वाला खोलिएगा, जिसने मास्टर्स में एडमिशन लेना हो मास्टर्स वाला खोल के अच्छी प्रकार से पढ़ लेंगे। और लास्ट में डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म की वाली प्रक्रिया है, जब आप फॉर्म पूरा कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद यहाँ से आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं या उसका प्रिंट ले सकते हैं। इसके बाद आपको प्रोसीड करके आगे बढ़ जाना है। <clears throat> उसके बाद इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने खुलेगा। इसमें जो सामान्य जानकारी है वो भरनी है आपको। जैसा कि यहाँ पर सेशन होगा, एक ही सेशन आएगा सेलेक्ट करने के लिए। यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा, जो आपका नाम होगा हाई स्कूल की जो मार्कशीट है उसके अकॉर्डिंग अपना नाम डाल दीजिएगा। पिताजी का नाम, फादर्स नेम आ जाएगा, मदर्स नेम आ जाएगा। यहाँ पर इस फॉर्म भरने के बाद अगला ये जो डिटेल्स भरने के बाद अगला एड्रेस का आएगा। एड्रेस में आपको जो आपका एड्रेस होगा उस एड्रेस को आपको भर देना है। उसी एरिया का जो आपका पिन कोड नंबर होगा वो डालना है आपको यहाँ पर। उसके बाद मोबाइल नंबर डाल देना है अपना। और उसके बाद जो मोबाइल नंबर वो वाला डालिएगा जो आपके पास हो, अपना परिवारजनों का या अपने भाई बहनों का उसका मत डालिएगा, जो आपके पास है अपना मोबाइल नंबर वो आप मोबाइल नंबर डालिएगा। क्योंकि ऐसा होता है कि विश्वविद्यालय भी आपको समय समय पर कुछ जानकारियाँ देता है या विभाग के माध्यम से आपको जो सूचनाएं मिलेंगी वो आपके मोबाइल नंबर के माध्यम से मिलेगी और आपकी मेल आईडी के माध्यम से मिलेगी। तो आप कोशिश ये कीजिएगा कि जो मेल आईडी है वो मोबाइल नंबर है तो विद्यार्थी स्वयं अपना ही भरें, इसमें किसी अन्य का ना भरें, ताकि आपको सूचना समय पर मिल सके। और उसके बाद आगे का डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ आपको डाल देनी है जो आपकी होगी। यह कैलेंडर सामने बना है, इस कैलेंडर में क्लिक करेंगे तो कैलेंडर खुल जाएगा। यहाँ से ईयर सेलेक्ट करके, यहाँ से मंथ सेलेक्ट करके और डेट का ऑप्शन आएगा, ये आपको सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद जेंडर का ऑप्शन है, आपको डाल देना है, मेल होंगे मेल, फीमेल होंगे तो फीमेल डाल देना है। उसके बाद ये महत्वपूर्ण भाग है इसमें क्वालिफिकेशन का, इसको आप ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिएगा। जैसा कि मैंने अभी वीडियो में बताया कि सबसे पहले इसमें प्रोग्राम अप्लाइड, किस प्रोग्राम के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, तो सबसे पहले आपको जैसे बी.ए वाले हैं तो बी.ए योग ऑनर्स सेलेक्ट करेंगे, और अगर मास्टर्स वाले हैं तो एम.ए योग करेंगे। अब इसमें ये ध्यान देना कि जो बी.ए योग सेलेक्ट करेंगे या एम.ए योग करेंगे तो उसमें ये जो लाइन लिखी गई है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि न्यूनतम 2 माह का जो योग का सर्टिफिकेट आपके पास प्रमाण पत्र होना चाहिए और तभी जाके आप इस फॉर्म को भर सकेंगे। 2 महीने का न्यूनतम मांग रखा है। अगर आपके पास हमारे विश्वविद्यालय से संबंधित या अन्य विश्व मान्यता प्राप्त या विश्वविद्यालयों से कोई प्रमाण पत्र है तो वो आप इसमें लगा सकते हैं। जैसे कि हमारे वहाँ से जो उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के योग विभाग द्वारा जो कराया जा रहा है वो 6 महीने का योग में प्रमाण पत्र कराया जा रहा है और एक डिप्लोमा कोर्स कराया जा रहा है, वो तो बीए के लिए एलिजिबल होंगे। अगर मान लीजिए कि कोई व्यक्ति पहले से बीए किसी अन्य सब्जेक्ट में है, अन्य स्ट्रीम में है, तो वो मास्टर्स में एडमिशन ले सकता है, मास्टर्स का ऑप्शन क्लिक करेगा, लेकिन उसके पास भी 2 महीने का जो न्यूनतम योग का एक प्रमाण पत्र होना चाहिए। अगर उनके पास ऑलरेडी बीए योग में है या उनके पास डिप्लोमा योग है या उनके पास 6 महीने का योग में कोई प्रमाण पत्र है, तो वो भी मास्टर में, सीधे मास्टर में एडमिशन ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपका ये चीज़ पूछेगा कि आपके पास योग का प्रमाण पत्र है या नहीं है। अगर आप इसको नो करेंगे तो फॉर्म आगे आपका फिल नहीं हो पाएगा, नीचे की डिटेल मांगेगा लेकिन पेमेंट तक जाने के बाद फिर अटक जाएगा। इसलिए इसको जब हम यहाँ से डन करेंगे, नो करने के बाद, तो आगे की प्रक्रिया नहीं हो पाएगी। इसलिए आपको हमें ये यस करना पड़ेगा। यस करने के बाद जो उसका सर्टिफिकेट नंबर होगा, जैसे मान लीजिए किसी संस्थान से किसी ने किया हो तो उसमें सर्टिफिकेट नंबर होगा, अगर किसी व्यक्ति ने कुछ विश्वविद्यालय से किया है तो उसका इनरोलमेंट नंबर होगा। तो दोनों में से एक चीज़ इसमें आपको डालनी है। अगर कोई सेंटर से या किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से आपने किया है तो उसका सर्टिफिकेट नंबर आएगा, अगर किसी विश्वविद्यालय से किया है तो आपका इनरोलमेंट नंबर आएगा। अब इसमें जो सेकंड प्रक्रिया उसके बाद की है, यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि आप किस में एडमिशन लेना चाह रहे हैं। अगर आप मान लीजिए यहाँ आप बीए में एडमिशन ले रहे हैं तो यहाँ पर आप इस जो एलिजिबिलिटी है वो 12th है, 12th के साथ साथ क्या होनी चाहिए, आपका न्यूनतम 2 माह का योग में प्रमाण पत्र होना चाहिए। तो यहाँ पर आप इंटरमीडिएट लिख देंगे और यहाँ पर इंटरमीडिएट की जो आपकी परसेंटेज है वो भर देंगे और यहाँ पर जो परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगी। पहले इसमें आपका आ जाएगा कि कितने आपने नंबर आपके आए हैं और कितने में से आए हैं वो लिखना है, और यहाँ पर परसेंटेज ऑटोमेटिक खुद आ जाएगी। उसी प्रकार से अगर माना किसी ने मास्टर्स में एडमिशन लेना है, वो मास्टर का सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर जो उसकी एलिजिबिलिटी है वो ग्रेजुएशन है, यहाँ पर ग्रेजुएशन डाल देंगे और उसके बाद ग्रेजुएशन में कितने नंबर लेके आए और कितने में से लेके आए और परसेंटेज खुद ही आ जाएगी। फिर आगे आपका एक स्टडी सेंटर का एक ऑप्शन आएगा, उसमें आपको एक ही ऑप्शन दिया गया है, वो सिंपल है, मॉडल स्टडी सेंटर 16,000 का। उसके बाद एग्जाम सिटी, केवल मैंने आपको पहले ही वीडियो में बताया कि उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय का जो मुख्यालय है, मुख्यालय में ही इसका परीक्षा कराई जाएगी। तो एक ही ऑप्शन आएगा उसमें हल्द्वानी। उसके बाद आपको जो नीचे दिया गया है कि इमेज कितने साइज़ की आपकी होनी चाहिए, तो उसके अकॉर्डिंग आपने 5 KB से 35 KB तक की जो इमेज है, आपकी फ़ोटो है, वो सेलेक्ट करके इसमें अपलोड कर देनी है। उसी प्रकार से 5 से 35 KB का जो आपका सिग्नेचर होगा उसको भी आपने सेलेक्ट करके अपलोड कर देना है। यहाँ पर जब आप इसमें फीस में क्लिक करिए, खुद ही फीस अपनी ऑटोमेटिक 500 रुपये इसकी फीस है वो खुद आ जाएगी। प्लेस में आपने जहाँ से भी आप भर रहे हैं उसका प्लेस स्थान आप डाल दीजिएगा। उसके बाद इस बॉक्स में क्लिक करके आगे नेक्स्ट पेमेंट का ऑप्शन आएगा, इसमें क्लिक करना पड़ेगा आपको।
पेमेंट गेटवे में। उसके बाद आपको इसमें डन पे क्लिक कर देना है, तो ये फॉर्म आपका आगे डन हो जाएगा। उसके बाद पेमेंट मांगेगा, उसी प्रकार से आपको पेमेंट भरना है। अभी ये आगे नहीं बढ़ पाएगा क्योंकि मैंने इसमें जानकारियाँ नहीं भरी हैं, तो ये मैंडेटरी चीज़ें हैं जिसमें स्टार बना हुआ है, सारी चीज़ें आपको फिल करनी है, तो उसके बाद ही फॉर्म आगे बढ़ पाएगा। अगर इसके बाद भरने के बाद आपको पुनः एक एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट के लिए बोला जाएगा कि आपका फॉर्म भर चुका है, वो प्रिंट आप अपने पास रख लीजिएगा। उसके बाद जो आपके entrance exam होगा 7 नवंबर को, उसमें आपने प्रतिभाग करना है और जब प्रतिभाग करने के बाद आप उसमें उत्तीर्ण होते हैं तो काउंसलिंग के दिन आप ये एप्लीकेशन फॉर्म और अपना जो entrance exam आपने उत्तीर्ण किया है और आपके जो अन्य दस्तावेज हैं, अगर आप बी.ए. में ले रखा है तो उससे संबंधित, अगर आपने मास्टर्स में ले रखा है तो उससे संबंधित जो दस्तावेज होंगे, डॉक्यूमेंट होंगे, वो आपको काउंसलिंग के समय मुख्यालय में लाने होंगे।
उसके बाद अन्य किसी भी जानकारी के लिए आप विभाग में 10 से 5 बजे तक निम्न जो नंबर दिए गए हैं इन नंबरों पर आप संपर्क कर किसी भी तरह की जानकारी आप ले सकते हैं। अगर कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आ पा रही है तो नाम के साथ उनके नंबर दिए गए हैं और उनकी मेल आईडी दी गई है, मेल आईडी और नंबरों के साथ आप उनसे संपर्क कर सकते हैं 10 बजे से 5 बजे तक। बहुत बहुत धन्यवाद आपसे।